pcs current news program में आपका स्वागत है। pcs current news की इस सीरीज में हम चर्चा करेंगे खबरों में कन्हेरी गुफाओं के बारे में। केंद्रीय पर्यटन संस्कृति मंत्री ने Buddha Purnima के अवसर पर प्राचीन कन्हेरी गुफाओं में सुविधाओं का उद्घाटन किया। इंडियन ऑयल फाउंडेशन भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के साथ मिलकर कन्हेरी में उन्नत पर्यटक बुनियादी सुविधाएं प्रदान करेंगे। उन्होंने कहा कि कन्हेरी गुफाएं हमारी प्राचीन विरासत का हिस्सा हैं, क्योंकि वे विकास और हमारे अतीत का प्रमाण प्रदान करती हैं। सार्वजनिक निजी भागीदारी, कॉरपोरेट और सिविल सोसाइटी संगठन हमारी विरासत की रक्षा, संरक्षण और प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बात कर लेते हैं कन्हेरी गुफाओं के बारे में। ये गुफाएं मुंबई के संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित हैं। कन्हेरी का सबसे पहला संदर्भ हा फेन ने दिया, जो 399 से 411 ईस्वी के दौरान भारत आया था। कन्हेरी गुफाओं में 110 से अधिक विभिन्न rock-cut monolithic उत्खनन शामिल हैं। ये देश में सबसे बड़ी एकल खुदाई में से एक है। ये उत्खनन मुख्य रूप से बौद्ध धर्म के हीनयान चरण के दौरान किए गए थे। इसमें महायान शैलीगत वास्तुकला के कई उदाहरण और साथ ही वज्रयान आदेश के कुछ मुद्रण भी हैं। कन्हेरी नाम प्राकृत में कान्हागिरी से लिया गया है और इसका उल्लेख सातवाहन शासक वशिष्ठ पुत्र पुलुमावी के नासिक शिलालेख में मिलता है। इन गुफाओं को बनने में 100 साल से अधिक का समय लगा था। यह एकमात्र केंद्र है जहां बौद्ध धर्म और वास्तुकला की निरंतर प्रगति को दूसरी शताब्दी सीई से नौवीं शताब्दी सीई तक देखा जाता है। कन्हेरी सातवाहन त्रिकुटक, वाकाटक और सिलहारा वंश के संरक्षण में विकसित हुआ।